तो कंगनान नौट खीक और मूवी आ गई है जिसका भी पॉलिटिकल कनेक्शन हो जाता है यह हमें बिल्कूल बात समझ में आ चुकी है कि हो जादा चलते चलते नहीं है चाहे वो जितने भी बड़े स्टार बन जाए गर्टी फॉर एक्जामपल अगर हमने रिसेंटली देख चला के देख लेते हैं किस तरीके का हलागी मुझे कोई खास उमीद नहीं है क्योंकि अगर आप बीजेपी के अंदर हैं तो ओविसली कहीं ना कहीं जब स्टेट्मेंट भी सी तरीके के आएगी कि सबसे डाक साइड है अब टेक्निकली क्या होता है कि डाक था कि रोशनी भ जो आपके लिए कड़े नहीं ले सकते जिसमें ताम कुछ तो तुम उचसे सिखा करती थी मदर सिखाना चाहती हूँ लेगागा हुए ज़ इस अच्छी कर सकता हुआ है कुंगी कुछी अटौ एड भाप बूट जरा ओि ज़िक ज़ा टेंड़ की टीकों कि कुसीर अब लाज निथ तीमे कोई तीसी अचाहती हूँ और जब एखार पें जिए होट्पेंटिता थी कामी थीज़ झालाशने ट आपको सिर्फ लेक्लार्व उन्टार्ड पुर्णाथ प्रॉण वे जी दिए लाग्ट यूज़ा दिए गूद्टार्य पर शुछ जाने के लिए लेकर की वहां जाता है जट कोई बड़ी डिश्या वपनी 묶्रोगी लाट रहते हैं पर्च हो दी, तो कहीं, एबेश, एक खुली ये मन जाएगा, पूरी कहले की सभन प्यावशिक होती है इंगरादी, मैं ही क्या बिलेट होती है, आजसे सब को उच्पन, अक्पार, ओफिसे, प्रिंटिंग रसे, सब की फिश्री का दो, इसने सोचा था कि लोग तंत का, ऐसे एक अलाग उठेगा, अर आवाज जो उसके खिलाग उठेगी, पुचलती जाएगी, आवाज का धारत के लोग तंत पे इकाना धपवा है, सारी देश में तुम्हारे खिलाज, नफरत का मफल पे दबता जाना है, नफरत, नफरत, नफर देश में जो कुछ भी वहा था, क्या था, अब इसने यही आता है कि कितना वेल रिसर्जट होगा यह क्वेस्टन माखमेशा डाउट फोड़ा सा रहता है क्योंकि अगर आप opposition party के अंदर है और जो ruling party है वो अगर आप अप अगर ऐसे हो जाएं कि जो ruling party में है तो जो opposite side में है जाने कि congress opposite side के अंदर है वो इतनी information कितनी transparently देगी यह वही सब चीज़ें जो कहीं लिखी वी होंगी उसको दुबारा से प्रस्तुत किया जा रहा है मोटे मोटे लेवल पर ऐसा लग रहा है लिए कुछ चीज़ें बहुत इंट्रेस्टिंग है कि संजे गांदी का क्या रोल था कालिस्तान का देमांड कहां से origin हुआ था क्या उनका क्या रोल था इसके अंदर तो यह सारी जो चीज़ें यहां पर दिखाई जा रही है अब कितना सच है कितना जूट है यह तो भावान को ही बता होगा क्योंकि कि पॉलिटिशन्स तो भी सच बोलते नहीं है मेरा तो यही मानना कहीं न कि कुछ ना कुछ एक एजन हिटन एजेंडा होता ही है बहुत कम है ऐसे बॉलिटिशन्स जो डूली रिस्पेक्टेड होते हैं जैसे मैं बहुत ज़दा रिस्पेट करता हूं अटल भारी बाच्व कोई कुछ भी बोल देता है और हम कोशिश करते हैं कि हमारे अच्छे दिन आएंगे आता है नहीं आपको ऐसे लगा वैसे ट्रेया ट्रेलर इतना बुरा नहीं है आक्टिंग भी ठीक लग रही है जो चीज़े अच्छी है और इंटेंसिटी भी काफी जाता लग रही है जि इतनी भी ऐसी पॉलिटिकल मुवी बनती है जिनका कुछ एजेंडा होता है उसकी प्रॉडक्शन क्वालिटी हमेशा थोड़ी सी इंफीरियर रही है अभी तक कोई बहुत जादा टॉप नौच नहीं होती इवन कश्मीर फाइल्स भी ओकेश जोन के अंदर की इसकी प्रॉ सब्सक्राइब करें जानता है वो डिटेल आउट करके कॉमेंट करके में बता दे कि यह चीज़ एक्चुली में होई थी पिर जब मुवी आएगी तो मैच करा लेंगे उसको बाइब